Hey guys this is Rohit Bhagat and welcome back to my channel Mobile Talk. तो गाइस आज की वीडियो हम करेंगे Infinix S4 Plus इस मोबाइल की detail camera review and camera test and देखेंगे इस 8000 की रुपीस पे आपको Infinix की तरफ से कैसा कैमरा प्रोवाइड किया जाएगा। एंड गाइस वीडियो शुरू करने से पहले मैं और एक बात बताना चाहता हूँ, इस मॉडल के ऊपर मैं ऑलरेडी एक review वीडियोस बना चुका हूँ, उस वीडियो का लिंक इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन पर आपको मिल जाएगा। टाइम हो तो वीडियोस भी एक बार चेकआउट कर लेना। तो गाइस पहले हम बात कर लेंगे इस फोन की कैमरा डिजाइनिंग के बारे में। तो गाइस पीछे की तरफ आपको एक रेक्टेंगल डिजाइन के अंदर डुअल कैमरा सेटअप मिल जाएगा, जिसका मेन कैमरा आपको मिलेगा 13 मेगापिक्सल का एपर्चर मिलता है F one point eight. Secondary camera आपको डेप्थ सेंसिंग के लिए प्रोवाइड किया जाएगा और कैमरा के ठीक साइड पे आपको मिल जाएगा triple LED flash light. And बात करते हैं फ्रंट कैमरा के बारे में, तो यहाँ पर आपको फ्रंट कैमरा मिलता है 8 मेगापिक्सल का नॉच के अंदर, जहाँ पर आपको एपर्चर मिलता है एफ 2.0 एंड फ्रंट आपको फ्लैश भी देखने को मिल जाएगा। तो गाइस यही था कुछ कैमरा डिजाइनिंग। अब बात कर लेंगे इस फोन की कैमरा इंटरफेस के बारे में। तो गाइस आप देख सकते हो कैमरा इंटरफेस आपको कुछ इस टाइप मिल जाएगा। पहले आपको यहाँ पर मिलता है वीडियोस मोड एंड यहाँ पर आप देख सकते हो आप 1080p, 720p and 480p videos recording कर सकते हो। यहाँ पर मिल जाएगा आपको एआई कैमरा। नेक्स्ट आपको मिल जाएगा ब्यूटी कैमरा। एंड गाइस ये जो नया फीचर्स आप देख रहे हो beauty, slim and natural photos आप कस्टम करके ले सकते हो। नेक्स्ट आपको मिल जाएगा बोकेन शॉट्स, जहाँ पर आप पोर्ट्रेट शॉट्स ले सकते हो। एयर शॉट्स यानी तरह तरह के आप स्टिकर ऐड करके यहाँ पर इनबिल्ट स्टिकर आपको मिल जाएगा, आप यहाँ से फोटोज क्लिक कर सकते हो। नेक्स्ट आपको मिल जाएगा पैनोरमा कैमरा, जो कि अभी के दिन पे उतना यूज नहीं होता है। तो गाइस मैंने इस फोन से बहुत सारा शॉट्स ले चुका हूँ, आपको आगे एक एक करके दिखाऊंगा। अगर आप डे लाइट कोई भी प्राइमरी लेंस से फोटोज लेते हो तो काफ़ी बेहतर फोटोज आपको मिल जाएगा। फोटोज की क्वालिटी आप देख सकते हो, डिटेलिंग काफ़ी अच्छा मिलेगा। और Infinix ने यहाँ पर A I H D R plus provide कर रहा है, जहाँ पर काफ़ी ज़्यादा इम्प्रूव किया है, जो कि फोटोज़ की एक्सेस वाइट होता है वो घटाने के लिए। एंड यहाँ पर देख सकते हो ओवरऑल फोटोज़ की जो डायनामिक रेंज, पहले क्या होता था जो बैकग्राउंड पे व्हाइट या क्लाउड होता था वहाँ पर कुछ ज़्यादा व्हाइट देखने को मिल जाता, लेकिन यहाँ पर आप फोटोज़ देख सकते हो, फोटोज़ की जो क्लाउड का स्ट्रक्चर है वो भी आपको काफ़ी अच्छा तरीके से देखने को मिल जाएगा। और जो ब्लू स्काई का कलर जो मिलता है वो काफ़ी ब्लू कलर आपको देखने को मिलेगा। फोटो थोड़ा ओवर सैचुरेट होता है अगर डे लाइट अच्छा खासा लाइट हो, अगर नॉर्मल लाइट हो तो काफ़ी सॉफ्ट आपको फोटोज यहाँ पर मिल जाएगा। बात करते हैं सेकेंडरी जो आपको ऑप्शन मिलता है ब्यूटी मोड। तो गाइस मैं बताना चाहूँगा ब्यूटी मोड पे अगर आप फोटोज लेते हो तो यहाँ पर कुछ इस टाइप आउटपुट मिल जाएगा। तो यहाँ पर काफ़ी अच्छा स्किन टोन मिलता है, काफ़ी अच्छा ब्यूटी मिलता है। एंड इसके अलावा ब्यूटी में एक काफ़ी अच्छा फीचर्स मिलता है, जो कि मैं पहले बता चुका हूँ। यहाँ पर आप फोटो पे कैसे दिखने वाले हैं या कैसे दिखेंगे वो आप एडजस्ट कर सकते हो। आपको स्लिम देखना है, सेक्सी देखना है या आपको नेचुरल फोटोज आउटपुट चाहिए, यहाँ पर आप कस्टमाइज करके फोटोज क्लिक कर सकते हो। और ये फीचर शायद अभी तक कोई भी कंपनी ने प्रोवाइड नहीं किया है, तो ये फीचर्स मुझे काफ़ी अच्छा लगा। तो ओवरऑल ब्यूटी फोटोज काफ़ी अच्छा तरीके से आउटपुट यहाँ पर मिलता है। बात करते हैं यहाँ पर जो सेकेंडरी लेंस आपको मिलता है डेप्थ सेंसिंग के लिए। तो गाइस मैं बताना चाहूँगा यहाँ पर जो डेप्थ सेंसिंग के लिए सेंसर प्रोवाइड किया जा रहा है, तो infinix ने अभी तक मेंशन नहीं किया है कितने मेगापिक्सल का यहाँ पर कैमरा मिलता है, बस यहाँ पर आपको डेप्थ सेंसिंग मिलता है। तो गाइस देख सकते हो पहले आउटपुट, तो यहाँ पर कुछ इस टाइप आउटपुट मिल जाएगा। तो पोर्ट्रेट शॉट्स आप देख सकते हो, कुछ खास आपको ब्लर नहीं मिलेगा। सब्जेक्ट का डिटेलिंग ओवरऑल काफ़ी अच्छा मिलेगा, फोटोज की कलर काफ़ी अच्छा है, लेकिन आप देख सकते हो जो पर ब्लर होता है वहाँ पर काफ़ी कम ब्लर आपको देखने को मिल जाएगा। एंड मैं बताना चाहूँगा काफ़ी सारा फ़ोन पे देख चुका हूँ सिंगल कैमरा मिलता है, इससे अच्छा आउटपुट मिलता है सॉफ्टवेयर के वजह से। तो यहाँ पर जो सेकेंडरी कैमरा मिलता है, मैंने सोचा एक्चुअल पे ये वर्किंग कर रहा है या नहीं, तो मैंने लेंस को गार्ड किया। तो यहाँ पर गाइस देख सकते हो आपको लेंस कवर लिख रहा है, यानी एक्चुअल पे ये लेंस वर्किंग कर रहा है। एंड गाइस मैं बताना चाहूँगा काफ़ी सारा फ़ोन पे देख चुका हूँ, दो तीन लेंस आपको मिलता है, लेकिन जो एक्चुअल पे वर्किंग नहीं करता है सॉफ्टवेयर के वजह से अच्छा खासा आउटपुट वहाँ पर मिलता है। बस आपको बेकाम का वहाँ पर आपको लेंस प्रोवाइड किया जाता है। लेकिन गाइस यहाँ पर मैं बताना चाहूँगा आपको पोर्ट्रेट शॉट्स कुछ खास नहीं मिलता है इस प्राइस सेगमेंट के फ़ोन पे। एंड मैं बताना चाहूँगा इस प्राइस सेगमेंट पे मैं काफ़ी सारा कंपनी के फ़ोन पे देख चुका हूँ, इससे अच्छा पोर्ट्रेट शॉट्स आउटपुट मिलता है। बात करते हैं फ्रंट कैमरा की पोर्ट्रेट शॉट्स के बारे में। तो गाइस देख सकते हो फ्रंट कैमरा की आउटपुट आपको कुछ इस टाइप मिल जाएगा। तो यहाँ पर आउटपुट देख सकते हो बैक कैमरा से काफ़ी अच्छा यहाँ पर पोर्ट्रेट शॉट्स मिल जाएगा। बोकेन इफेक्ट भी काफ़ी अच्छा मिलेगा। शायद आपको एज डिटेक्शन के ऊपर काफ़ी सारा प्रॉब्लम मिलेगा, लेकिन मैं बताना चाहूँगा बैक कैमरा से आपको शायद फ्रंट कैमरा पे पोर्ट्रेट शॉट्स अच्छा लगेगा। और infinix ने अगर और भी इंप्रूव किया एज डिटेक्शन के ऊपर फ्रंट कैमरा पे, तो बैक कैमरा से और भी बेहतर पिक्चर आपको फ्रंट कैमरा पे मिलता है। तो ओवरऑल जो ब्यूटी का स्किन टोन है पोर्ट्रेट शॉट्स पे वो भी काफ़ी अच्छा मिलता है। एंड जो आपको फोटोज़ की डिटेलिंग कलर मिलता है वो काफ़ी अच्छा मिलता है 8 मेगापिक्सल जो कैमरा प्रोवाइड किया जाए उसके हिसाब से। तो गाइस यही था कुछ पोर्ट्रेट शॉट्स। अब गाइस बताना चाहूँगा यहाँ पर तो आपको कोई भी माइक्रो लेंस नहीं प्रोवाइड किया जाएगा, लेकिन मैंने बहुत सारा इस फोन से क्लोजअप शॉट्स ले चुका हूँ। तो आप देख सकते हो क्लोजअप शॉट्स आपको कुछ इस टाइप आउटपुट मिल जाएगा। सब्जेक्ट का डिटेलिंग काफ़ी बेहतर तरीके से काफ़ी डिटेलिंग आपको मिल जाएगा। यहाँ पर भी आपको थोड़ा कम ब्लर मिलता है, लेकिन यहाँ पर एज डिटेक्शन काफ़ी अच्छा मिलता है। तो ओवरऑल आपको माइक्रो लेंस नहीं प्रोवाइड किया जा रहा है, लेकिन अगर आप लेते हो कोई भी क्लोजअप शॉट्स तो काफ़ी बेहतर पिक्चर आउटपुट यहाँ पर मिलता है। बात करेंगे यहाँ पर पैनोरमा कैमरा के बारे में। तो गाइस पैनोरमा कैमरा अभी के दिन पे उतना यूज़ नहीं होता है, लेकिन मैंने फिर भी इस फोन से कुछ पैनोरमा शॉट्स ले चुका हूँ। तो मुझे काफ़ी बेहतर लगा इस फोन की पैनोरमा कैमरा और काफ़ी फ़ोन पे देख चुका हूँ, इस प्राइस सेगमेंट पे जो पैनोरमा आउटपुट मिलता है वहाँ पर लगता है थोड़ा एडिट फोटोज़ मिलता है, लेकिन यहाँ पर ओवरऑल पैनोरमा कैमरा काफ़ी अच्छा मिलता है जो कि हम सब अभी यूज़ नहीं करते। अब बात कर लेंगे नाइट कैमरा के बारे में। तो यहाँ पर आपको ना ही मिलता है कोई भी डेडिकेटेड नाइट मोड और ना ही मिलता है कोई भी डेडिकेटेड लो लाइट सेंसर, जो कि Infinix पे पहले मोबाइल पे हम सभी को मिल चुका है लो लाइट सेंसर। अगर आप लेते हो कोई भी लो लाइट फोटोज, अगर आपके पास थोड़ा लाइट सोर्सेस है तो कुछ इस टाइप आपको आउटपुट मिल जाएगा। अगर आप फुल्ली लो लाइट पे लेते हो तो यहाँ पर आपको तो मिलता है ट्रिपल एलईडी फ्लैश लाइट। तो ओवरऑल अगर आप triple LED flash light on करके कोई भी कैप्चर्स करते हो तो थोड़ा नॉइज आने का चांसेस रहता है। अगर लाइट सोर्सेस हो तो आपको ज़्यादा क्लियरिटी के साथ फोटोज आउटपुट मिल जाएगा। तो गाइस यही था कुछ फोटोज़ के बारे में बातें। अब बात कर लेंगे वीडियोस के बारे में। तो गाइस मैं पहले बता चुका हूँ, इस फोन से आप 1080p, 720p and 480p की क्वालिटी पे वीडियोस रिकॉर्ड कर सकते हो 30 FPS पे। तो पहले आप आउटपुट देख लीजिए।
तो गाइस ये जो वीडियोस आप देख रहे हो ये Infinix Smart 4 plus की बैक कैमरा से रिकॉर्डिंग हो रहा है ten eighty P thirty F पे। मैं नॉर्मली ऑफ कर रहा हूँ, आप देख रहे हो। और यहाँ पर जो साउंड्स रिकॉर्डिंग हो रहा है, यहाँ पर कोई भी एक्सटर्नल माइक नहीं लगाया गया है। यहाँ पर आप देख सकते हो आपको थोड़ा से की वीडियोस मिलता है, क्योंकि गाइस यहाँ पर आपको कोई भी ई एस का सपोर्टेड नहीं मिलता है। गाइस ये वीडियोस भी Infinix की बैक कैमरा से रिकॉर्डिंग हो रहा है, लेकिन यहाँ पर जो रेजुलेशन आपको मिलता है seven twenty P thirty F P S पे। मैं रेल की पटरी पर नॉर्मली ऑफ कर रहा हूँ और यहाँ पर भी शायद आपको थोड़ा सा की वीडियोस मिलता है।
तो गाइस यहाँ पर आप वीडियोस क्वालिटी देख चुके हो, काफ़ी आपको सेकी वीडियोस प्रोवाइड किया जाएगा, क्योंकि गाइस इस फोन में आपको ई I S का सपोर्टेड नहीं मिलता है। तो शायद इस प्राइस सेगमेंट पे मैं देख चुका हूँ काफ़ी सारा फ़ोन पे ई I S का सपोर्टेड नहीं मिलता है, लेकिन ओवरऑल वहाँ पर भी आपको सेकी वीडियोस मिलता है। लेकिन Infinix S4 Plus के बारे में जानकारी आप सभी के लिए, अगर आप चाहते हो इस फोन के ऊपर मैं और भी एक डेडिकेटेड वीडियोस बनाऊँ, like features videos, like review videos, तो आप जरूर कमेंट पे बताना। अगर टाइम हो तो मैं डेडिकेटेड वीडियोस आप सभी के लिए जरूर बना दूंगा। तो आज का छोटा सा शानदार वीडियोस यहीं पे खत्म करते, फिर मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद, वंदे मातरम।